Hello students, welcome back to our channel Eduncle UGC NET Ki Taiyari. I hope you all are doing well. मुझे बहुत सारे मैसेज आ रहे थे कि सर टाइम मैनेज कैसे करें पेपर में, आप कुछ टिप्स और ट्रिक्स बता दीजिए। तो मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छी वीडियो लेकर आ रहा हूँ, tips for time management in UGC NET exam. ये जो टिप्स हैं अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करना, अपने एग्जाम में इंप्लीमेंट करना, अगर रिजल्ट मिले ना तो कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर बताना कि सर हाँ मुझे रिजल्ट मिला। चलिए बढ़ते हैं आगे। So the first point here is practice mock test. आजकल क्या होता है, पेपर ऑनलाइन हो रहा है, पहले तो ऑफलाइन होते थे, अब क्या होता है पेपर ऑनलाइन आने लगा है कुछ सालों से। तो जिन बच्चों ने पहले कभी ऑनलाइन एग्जाम नहीं दिया है तो उन्हें फेमिलियर होना पड़ेगा about the pattern, about the options की क्या आ रहा है, कैसे आ रहा है। तो मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप पैटर्न से फेमिलियर हो जाएंगे, आप वहाँ पे जाके परेशान नहीं होंगे कि क्या करूँ कैसे करूँ। So please practice mock test, then reach early at the exam centre. क्या होता है कि अगर आप लेट हो रहे होते हैं ना तो आपके दिमाग में वही चीज़ें चल रही होती कि मैं लेट हो जाऊंगा, मुझे एंट्री नहीं मिलेगी या फिर मेरा टाइम वेस्ट हो जाएगा। और जब आप पहुंचते हैं ना, you need some time to settle it down, क्योंकि प्लेस नया होता है, एनवायरनमेंट नया होता है। अगर आप टाइम से पहुंच जाएंगे या फिर थोड़ा जल्दी पहुंच जाएंगे एग्जाम सेंटर पे, तो आप अपने आप को सेटल डाउन कर पाएंगे, आप अपने आप को फेमिलियर कर पाएंगे with the environment. So please reach early at the exam centre. Next is review all the paper in the first two three minutes. क्या होता है बच्चे एग्जाम आते ही जो पहला क्वेश्चन आता है उसको सॉल्व करने लग जाते हैं, either it is a DI, either it is a comprehension. आपको ऐसा नहीं करना है, आपको एक बार ना सारा पेपर एनालाइज कर लेना है कि कौन सा क्वेश्चन कहाँ पर आया है, या फिर ये मेरी स्ट्रॉन्ग यूनिट्स हैं, ये मेरी स्ट्रॉन्ग यूनिट्स हैं। तो आप एक बार रिव्यू कर लोगे ना तो आपको ओवरव्यू मिल जाएगा कि हाँ ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आए, यहाँ रिसर्च के हैं, यहाँ टीचिंग के हैं। तो जो आपका इंपॉर्टेंट है, जो आपका स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है, जिसकी आपने बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस किया है, पहले वो क्वेश्चंस करिए। And start with the theory units, because theory units क्या होता है कि आपने क्वेश्चन पढ़ा, आपने एक मतलब नॉट एक मिनट, आपने कुछ सेकंड सोचा, आपको पता चल जाता है हाँ मुझे ये टॉपिक आता है, हाँ मुझे क्वेश्चन आता है, तो आप उसका फटाफट आंसर कर देते हैं। बट क्या होता है प्रैक्टिकल सब्जेक्ट जो होते हैं, फॉर एग्जाम्पल डीआई हो गया, अकाउंट्स हो गया एंड मैनी मोर, उससे क्या होता है कि आपको क्वेश्चंस देख के नहीं पता चलता, आपको वो क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे, आपको वो क्वेश्चंस लगाने पड़ेंगे कि हाँ मैं ये क्वेश्चन सॉल्व करके देखूंगा, जब आंसर आएगा तब आप टिक करेंगे। सो, पहले क्या करना है, पहले थ्योरी सब्जेक्ट्स ले लीजिए, आपको पता होगा हाँ ये क्वेश्चन मुझे आता है, हाँ ये क्वेश्चन मेरा स्ट्रॉन्ग है, तो मैं पहले वो कर लूंगा, उसके बाद move to the practical subject.
Then be calm. बच्चे काम होने वाली जो ट्रिक है या फिर क्या बताऊं मैं, क्वालिटी है, अगर ये आप में है ना, आप सब कुछ जीत सकते हैं। Because क्या होता है एग्जाम में, स्टार्ट किया आपने पेपर, पहला क्वेश्चन किया, दूसरा क्वेश्चन किया, तीसरा क्वेश्चन किया, सात आठ क्वेश्चन कर लिए, नहीं आया answer. It's okay, it's okay अगर आपका जवाब नहीं आया तो, because सबको सारी चीजें नहीं आती। हो सकता है आगे जाके आपको क्वेश्चंस आते हो, आपको सारे क्वेश्चन आते हो, कुछ भी हो सकता है ना। अगर आपने उसी में पहले आठ क्वेश्चन में हार मान ली कि हाँ मुझे आठ क्वेश्चन नहीं आए, मुझे आता ही नहीं है, मैं नहीं कर पाऊंगा, तो ऐसा नहीं सोचना है, आपको अपने माइंड को काम रखना है। अनदर प्रॉब्लम बच्चे क्या फेस करते हैं, अपनी ईगो पे लेके बैठ जाते हैं। एक क्वेश्चन पर इतना ज्यादा टाइम लगा देते हैं ना, एक ही क्वेश्चन पर इतना ज्यादा टाइम लगा देते हैं कि आगे टाइम ही नहीं बचता है। सो, आपको ना एक क्वेश्चन पर ज्यादा टाइम नहीं लगाना है, एक क्वेश्चन आपको सिर्फ एक मिनट देना है। अगर आता है तो ठीक है, अदरवाइज लीव it. Ego पर नहीं लेना कि नहीं भाई मैंने तो इसकी बहुत प्रैक्टिस करी थी, मैं ये सॉल्व करके ही छोड़ूंगा। बच्चे अगर नहीं आ रहा है ना तो आगे बढ़ जाओ, इट्स ओके। हर क्वेश्चन दो मार्क्स का ही होता है। अगर आप इतना ज्यादा टाइम लगा रहे हो still you will get two marks. ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन आपने बहुत टाइम लगाया तो आपको दस नंबर मिल जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। Each question will carry two marks only. So जो क्वेश्चन आपको आता है पहले वो कीजिए, अपने जो मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं वो तो करिए, उसके बाद आप आगे बढ़ना। Then attempt all the questions. आपको पता होगा, नहीं पता होगा तो मैं बता देता हूं, there is no negative marking, there is no negative marking in paper. तो आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने ही करने हैं। अगर आपको क्वेश्चन नहीं भी आ रहा है ना, इट्स ओके, आप उसे या तो मार्क फॉर रिव्यू कर सकते हैं, बाद में देख लीजिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो साथ साथ तुक्का लगा दीजिए, कुछ भी मार्क कर दीजिए। मैंने क्या किया था, जैसे पांच क्वेश्चन मुझे नहीं आ रहे तो मैंने सारे क्वेश्चंस का ए या फिर बी या फिर सी, आप मोस्ट फेवरेट है सी, मैं हर क्वेश्चन में क्या करता था, सी आंसर लगा देता था। बिकॉज उससे क्या होता है कि अगर ये पांच क्वेश्चंस आपको नहीं आ रहे हैं तो हर क्वेश्चन में आपने सेम आंसर लगाया है तो इट इज अ पॉसिबिलिटी कि एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन या मैक्सिमम तीन क्वेश्चन आपकी अगर किस्मत अच्छी हो तो ठीक हो सकते हैं। सो इट्स अ ट्रिक, ऐसा नहीं है आपने सब में यही अप्लाई करना है। जो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहे in the end you can apply this. मैंने ही अप्लाई किया था, आई डोंट नो ठीक था या नहीं था, बट आप भी अप्लाई कर सकते हैं। Then the last one is practice as much as you can.
आपको क्या करना है, आपको प्रैक्टिस करनी है। Practice makes a man perfect. अगर आपने प्रैक्टिस की है तो आप पेपर बहुत अच्छे से कर पाएंगे। I hope सारी ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। समझ में आई होंगी तो प्लीज़ do implement और इसे शेयर कर दीजिएगा, because there are many students जो खुद परेशान हो रहे होंगे, आप काम हो गए हैं अब ये वीडियो देखकर, तो उन्हें भी शेयर कर दीजिए। सबका भला करिए। एंड आपको ये अच्छी लग रही है तो please do like and subscribe our channel. Thank you guys.
Now install all new Eduncle mobile app for a holistic learning experience of your higher education. From doubt solutions, preparation notes, exam updates, and practice questions. Get all of these under one roof. Follow our social media for latest exam notifications and share your concerns with us through WhatsApp. Like the video, subscribe the channel and comment your suggestions down below. With Eduncle करो लाइफ की तैयारी।